hardik pandya का mumbai indians में ट्रेड करना हाल के दिनों में सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय रहा है। पंड्या के गुजरात से मुंबई जाने पर अलग अलग प्रतिक्रियाएं आ रही हैं और ऑफिशियली इस कदम की घोषणा होने के बाद से mi के साथ साथ इस ऑलराउंडर को भी काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा है। हार्दिक के शामिल होने के बाद मुंबई ने रोहित शर्मा की कप्तानी खत्म करते हुए hardik pandya को नया कप्तान नियुक्त किया, जिससे कई फैंस नाराज हो गए, जो बनता भी है। ऑन पेपर hardik pandya को मुंबई ने 15 करोड़ रुपए की नकद डील पर ट्रेड किया था, लेकिन कल से एक खबर फैल रही है कि मुंबई ने hardik pandya के लिए गुजरात टाइटंस को 100 करोड़ रुपए की ट्रांसफर फीस दी है। हालांकि सभी को इस बात पर यकीन नहीं था कि इतने पैसों में एक ipl team बनाई जा सकती है और hardik pandya के लिए अगर mumbai indians ने इतने पैसे दिए तो ये पैसे की बर्बादी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप लोग इस विषय पर क्या सोचते हैं मुझे कमेंट में बताएं।